दोस्तों आज है शुक्रवार और इस वीक का आखिरी डे है, तो मार्केट में कल गुरुवार को बहुत ही वॉलेटाइल हो चुका था, तो आज लगता है कि साइडवेज जैसा मूव रहेगा। आज फ्राइडे वैसे भी, तो अभी शुरुआत में देखना पड़ेगा। ग्लोबल मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी नहीं है और नेगेटिव भी नहीं है। अभी मैं जस्ट मार्केट खुल चुका है, मैं यहाँ पे निफ्टी फ्यूचर को सेल कर रहा हूँ जस्ट मार्केट पे ही। देखते हैं वैलिडेशन पेंडिंग। ओके, ट्वेंटी सेवन से सेल किया है इसने zerodha ने, नौ बजकर पंद्रह मिनट और बारह सेकंड को। ग्यारह सौ का प्रॉफिट तुरंत ही हो रहा है। जल्दी से मैं यहाँ पे अच्छा पंद्रह पे आ चुका है, लगाऊंगा ऑर्डर में वन नाइन वन। अभी दस पे आ चुका है, तो अच्छा सात दो पे लगा रहा हूँ मैं। बाई का ऑर्डर मैंने प्लेस कर दिया है, पंद्रह सौ का प्रॉफिट चल रहा है दो पे। अच्छा ये जस्ट बाय हो चुका है, ऑलमोस्ट तीस सेकंड में ऑर्डर दोस्तों पूरा हो चुका है। आप हाई स्पीड ट्रेडिंग इस तरीके से आप कर सकते हो, क्योंकि bank nifty इसके पीछे का जो रीज़न था कि bank nifty बहुत स्ट्रांग नहीं था कंपेयर टू निफ्टी, इसलिए मार्केट खुलते ही ये नौ हज़ार सौ पे आ चुका है। प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी है, नौ हज़ार एक सौ अस्सी पे था, वहाँ से समझ सकते हो कितना गिरा, अस्सी पॉइंट ऑलमोस्ट गिरा है। उन्नीस सौ तेईस रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर दिया है दोस्तों। तो खुलते ही देख सकते हो तीस सेकंड में कोई भी कैंडल यहाँ पे बनी नहीं होगी, चार्ट बनाने होगा, कोई भी सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं, इंडिकेटर नहीं, कुछ भी देखा नहीं, ओनली प्राइस एक्शन। फिर इसको दोस्तों रिफ्रेश कर दिया तो प्राइस एक्शन, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि प्राइस एक्शन पे फोकस कीजिए। तो तीस सेकंड में ही देख सकते हो नौ बजकर पंद्रह मिनट और पैंतीस सेकंड को ट्रेड कंप्लीट। तो इस तरीके से अगर काम करोगे तो आपको काम करने में मज़ा आएगा और कुछ आप कर पाओगे इसमें। तो शुरुआत में एक ही लॉट से काम कर सकते हो। पाँच सौ क्वांटिटी में बाय करने की सोच रहा हूँ। आई सी आई सी आई बैंक देखते हैं अभी। आ, ये तीन सौ इक्कीस और सत अस्सी पैसे चल रहा है यहाँ पे। थोड़ा वेट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे अभी three twenty one point eight zero. तो मार्केट अभी स्लो है, शुरुआत में सुबह सुबह दिख रहा है मुझे। सभी stocks वहीं क्या वहीं रुके हुए हैं जहाँ पे खुले हैं। तो ऐसे स्लो मार्केट में पैसा निकलना दोस्तों यकीन मानिए बहुत मुश्किल है। आप कभी भी साइडवेज मार्केट में प्रॉफिट जल्दी नहीं बनाओगे। देख सकते हो अभी मैंने बाई कर लिया है 95 से, यानी ऑलमोस्ट 322 से। तो सेल का ऑर्डर यहाँ लगा दिया है तीन सौ बाईस पॉइंट नब्बे। ओके, देखते हैं अभी थोड़ी देर में ये आ सकता है स्पीड है बढ़ाई हुई है ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। देख सकते हैं अभी तीन सौ बाईस और बीस पैसा पचास पैसा पे आ चुका है, साठ। और कैंडल वाइज दिख रहा है कि थोड़ा सपोर्ट मिलेगा, प्रीवियस कैंडल को ब्रेक करके ऊपर जा रही है कैंडल, लेकिन कितनी सस्टेन हो पाती है इस लेवल पे वो भी एक देखना ज़रूरी है। सपोर्ट और रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करके ही कोई भी जो कैंडल है, चार्ट है, चाहे इंडेक्स हो या स्टॉक्स हो, वो काम करता रहेगा। सपोर्ट और रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करके चलेगा। तो देख सकते हो नाइन जीरो में सेल हो चुका है। आईसीआईसीआई बैंक में चार सौ पचहत्तर रुपये मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया है। टोटल प्रॉफिट हो चुका है अभी तक two thousand three hundred ninety eight यानी ऑलमोस्ट चौबीस सौ रुपये। तो दोस्तों कोई भी टारगेट में सुबह मॉर्निंग में नौ बजे कोई भी सेट नहीं करता हूँ कि मुझे इतना आज कमाना ही है। तो कोई भी टारगेट सेट नहीं करना चाहिए, जितना भी मिले जो भी मिले अच्छा है, वो प्रॉफिट प्रॉफिट है दोस्तों, चाहे पाँच सौ रुपये हो या पचास रुपये हो। तो पचास रुपये भी मेरे लिए ज़्यादा है। इस तरीके से आपको काम करना पड़ेगा। अभी देख सकते हो bank nifty का एक कॉल मैं बाई कर रहा हूँ क्योंकि स्टॉक्स बहुत ही स्लो है, एक ही जगह रुके हुए हैं। तो ये bank nifty के जो call put है बहुत ही वॉलेटाइल होते हैं, इसलिए मैं अभी इसमें ले रहा हूँ दो सौ क्वान्टिटी बाई कर ली है। इक्कीस हज़ार का call forty four point seventy five two two hundred quantity यानी ऑलमोस्ट टेन लॉट। तो कल भी मैंने बताया था इसमें ब्रोकरेज बहुत कम लगती है, ऑलमोस्ट सिक्सटी थ्री रुपीज़ एक ऑर्डर में, बाय और सेल दोनों मिला के देख सकते हो दो सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है अभी। तो यहाँ पे सेल का ही मैं ऑर्डर यहाँ पे लगा रहा हूँ फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन। थोड़ा वेट करके लगाना पड़ता है क्योंकि अचानक से एक उछाल मारा bank nifty ने तो जल्दी से ऑर्डर निकल सके ऐसा प्राइस भी हमें रखना पड़ता है। ऐसा नहीं कि कोई भी ऑर्डर आपने अनाप शनाप ऐसे भी कोई भी पचास साठ सत्तर रख दिए कभी भी वो नहीं आएगा दोस्तों, और आप यहाँ पे फंस जाओगे। तो forty six point nine zero तो ग्रिड पे कंट्रोल करना, लालच पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। मेरी हर वीडियो में आपने देखा होगा एक दो रुपये लेके मैं निकल जाता हूँ। तो छोटे छोटे ट्रेड करके अगर प्रॉफिट अच्छा मिल रहा हो तो क्या प्रॉब्लम है, हज़ार पंद्रह सौ ब्रोकरेज जाएगी ना, उससे ज़्यादा का ज़्यादा क्या जाएगा। अगर दस हज़ार मिल रहे हैं दोस्तों उसमें से पंद्रह सौ जाए फिर भी साढ़े आठ हज़ार रुपये तो हाथ में आते ही है। तो जब भी कुछ मिले ले लो, और भी पूरे दिन ट्रेड मिलते रहेंगे। आज मैं पूरे दिन ट्रेड नहीं करने वाला हूँ क्योंकि आज फ्राइडे है तो लगता है थोड़ा मार्केट साइडवेज लग रहा है मुझे। अभी शुरुआत में ही मार्केट खुलते ही बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं है, देखना पड़ेगा अभी सेकंड हाफ में तो मैं काम आज नहीं करने वाला हूँ। तो अभी बस ग्यारह बजे तक ही मैं देखूँगा, साढ़े दस बजे मेरा सब ट्रेड है मैं ख़त्म कर दूँगा। अगर कुछ अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाएगा तो देख सकते हो अभी मैं bank nifty का ये यहाँ पे लगा रहा हूँ जो टारगेट बीस हज़ार नौ सौ का जो कॉल है, मैंने दो सौ क्वान्टिटी बाई की, उसका मैं लगा रहा हूँ फिफ्टी थ्री अच्छा fifty two point nine zero.
ओके, दोनों कॉल ओपन है, इक्कीस हज़ार का कॉल और बीस हज़ार नौ सौ का कॉल। नौ बजकर तिरपन मिनट को लगा दिया है मैंने, चल रहा है फोर्टी एट के आसपास। तो ये बीस हज़ार नौ सौ का कॉल भी मैंने बाई किया हुआ है, देख सकते हो निफ्टी बैंक यहाँ पे अपने सपोर्ट के आसपास है, शायद यहाँ तोड़ेगा तो और नीचे जा सकता है। तो एक बार सपोर्ट तोड़ के नीचे गया, फिर यहाँ से एक रिट्रेसमेंट नीचे की ओर से दिख रहा है मुझे, रिट्रेसमेंट देखना पड़ेगा अभी ऑलमोस्ट बस मेरे बाइंग प्राइस के आसपास चल रहा है जो दोनों कॉल है 200 क्वांटिटी। थोड़ा वेट कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। बीस हज़ार नौ सौ का कॉल है फोर्टी नाइन, बीस हज़ार नौ सौ का कॉल मैंने लिया है forty nine rupees sixty four पैसा अभी मिल रहा है शायद एक रुपया इसमें। और पहले का कॉल मैंने लिया हुआ है वो है forty four point seventy five, तो fifty two point nine zero और forty six point nine zero में मैंने लगाया हुआ है। अभी वापस से सेम क्वांटिटी सेम कॉल को मैं बाय कर रहा हूँ, क्वांटिटी यहाँ पे मैं सेट कर रहा हूँ अभी 500 क्वांटिटी दोस्तों यहाँ पे मैं ले रहा हूँ, पचास रुपये के आसपास चल रहा है, क्योंकि लगता है निफ्टी और bank nifty दोनों ऊपर जाए जाने की कोशिश कर रहे हैं। लगता है कि आईसीआईसीआई बैंक का जो सपोर्ट है वो मिलेगा और एचडीएफसी। तो देख सकते हो पचास रुपये और फोर्टी एट पैसे में यानी साढ़े पचास रुपये में बाई कर लिया है पाँच सौ क्वान्टिटी। तो पहले की टू हंड्रेड क्वान्टिटी ओपन है और सात सौ क्वान्टिटी टोटल हो चुकी है। दो हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पे चल रहा है, देखना पड़ेगा अभी थोड़ी देर में। मॉडिफाई करके क्वांटिटी सेट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं कर दूँगा अभी seven hundred. Okay, seven hundred quantity modify कर रहा हूँ। प्राइस अभी मैंने वही का वही रखा है फिफ्टी टू पॉइंट नाइन जीरो। तो एक ज़ोरदार अगर एक कैंडल में उछाल मारा एक मिनट के कैंडल में तो तुरंत ही ये सेल हो जाएंगे। तो प्राइस ऐसी सेट करनी चाहिए, वो भी ऐसा नहीं कि कोई भी कॉल ले लिया और कोई भी अपने प्राइस, मैंने जैसे कि पहले बोला कोई भी प्राइस आप नहीं रख सकते। तीन हज़ार रुपये का दोस्तों प्रॉफिट यहाँ पे चल रहा है, देखना पड़ेगा थोड़ा और मैं वेट करूँगा। नॉर्मल स्पीड में आप ये देख रहे हो। zerodha का अकाउंट ओपन कराना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ जाके क्लिक कर सकते हो और कॉल करके मुझे आप पूछ सकते हो अगर कोई भी प्रॉब्लम हो। नंबर मेरा दिया हुआ है वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में। तो बात चल रही थी कि प्राइस ऐसी रखनी चाहिए कॉल और पुट दोनों की कि तुरंत वहाँ जाके टच होके आपका ऑर्डर एग्जीक्यूटर कर दे, सेल का ऑर्डर, और वापस भी नीचे भी आ जाए तो आपको पता भी ना चले। तो आपने मेरी अभी रिसेंटली वीडियो में देखा होगा, बहुत सारी वीडियो में, कि कॉल एक उछाल मारता है, सेल करके वापस आ जाता है और मुझे पता भी नहीं चलता। देखो एक कॉल तो निकल भी गया फोर्टी सिक्स नाइन जीरो में, दूसरा ओपन है मैंने रखा है, अच्छा फिफ्टी फोर। अच्छा मार्केट कर रहा हूँ, मॉडिफाई कर दिया है, अभी पता नहीं कब निकलेगा, ये थोड़ा स्लो हो चुका है। zerodha फिफ्टी टू, अच्छा फिफ्टी टू पॉइंट टेन में निकल चुका है, थोड़ा नीचे के लेवल पे निकल चुका है मार्केट पे। सेवन हंड्रेड क्वान्टिटी अच्छा पचास पैसे कम मिले, देखना पड़ेगा अभी। मैंने वहाँ सेट की होती तो अच्छा होता, लेकिन थोड़ा मैं ऊपर रखा था इसलिए मैं बोल रहा हूँ। चार हज़ार एक सौ और तीस रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लिया है। बीस हज़ार नौ सौ का कॉल तेरह सौ रुपये दे के गया है। बीस एक इक्कीस हज़ार का कॉल दे के गया है मुझे चार सौ तीस रुपये। यहाँ पे आप देख सकते हो निफ्टी फ्यूचर में मिला है दोस्तों उन्नीस सौ रुपये और आईसीआईसीआई बैंक में चार सौ पचहत्तर रुपये। तो मार्केट स्लो मार्केट में एक तो काम करना बहुत मुश्किल है, जहाँ और प्राइस दिखे की प्रॉब्लम एक तो जो रहती है call put में, इसलिए शुरुआत में कम क्वांटिटी आपको रखनी चाहिए। जैसे कि मुझे उम्मीद थी कि मार्केट में कुछ आ सकता है तो मैंने 500 क्वांटिटी इसीलिए बाई की, उसके पीछे का रीज़न। और कॉल का चार्ट देख सकते हो यहाँ पे ऊपर के लेवल से जो गिर रहा है बीस हज़ार नौ सौ का कॉल, नीचे के लेवल से रिट्रेसमेंट एक दी, सपोर्ट मिला और ये ऊपर गया। ओके, यहाँ से देख सकते हो ये जो जोन है इसमें लोग ज़्यादातर फंस जाते हैं, ठीक है। तो नीचे के लेवल से काम करना चाहिए इसमें। वापस से फिफ्टी थ्री के आसपास ये रुकेगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर से कीजिए, और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मेरी तरफ से आती रहेगी। और अभी चल रहा है नौ हज़ार नब्बे के आसपास है निफ्टी। और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए। बजाज फिनसर्व पाँच मिनट की कैंडल में लग रहा है कि सपोर्ट तोड़ेगा नीचे का, आप देख सकते हो। ये जो चीज़ है वो आपने अगर सीख ली तो आपको कभी भी ट्रेडिंग में काम आ सकती है। तो रेजिस्टेंस जब भी तोड़े तो बाई कर लीजिए, सपोर्ट तोड़े तो सेल कर सकते हो। अभी 45 यहाँ पे चल रहा है, निफ्टी गिर रहा है, लगता है 50 क्वांटिटी यहाँ पे मैं सेल कर दूँ अभी, क्योंकि ज़ोरदार यहाँ पे एक नीचे की ओर कैंडल एक मारेगी। बजाज फिनसर्व बहुत ही जल्दी जाता है, बहुत ही वॉलेटाइल stocks है, मैंने सेल कर दिया है। अच्छा 44 से दोस्तों सेल हो चुका है, चल रहा है 43। अभी ये तोड़ने को तैयार है, निफ्टी ने 60 का लेवल तोड़ चुका है, इसीलिए मैंने इसको सेल किया हुआ है। 41 आ चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे मैं ऑर्डर लगा रहा हूँ अभी जल्दी बाई का। अच्छा 41 नीचे की ओर जाना चाहिए। अच्छा दोस्तों 37 पे आ चुका है, 32, अच्छा 34 में निकल गया है, 33.98 में, यानी 34 में। तो 44 से दोस्तों सेल किया था, बाय हो चुका है 34 में। ओके, 50 क्वांटिटी तो देख सकते हो, टाइम ऑलमोस्ट तीस तीस सेकंड से भी कम। तो इस तरीके से जैसे ही सपोर्ट टूटा मैंने इसको बजाज फिनसर्व को सेल कर दिया, मेरी नज़र थी उस पर। तो ये सारे एक stocks का एक वॉच लिस्ट में रखिए एक ग्रुप के, और one by one five minute के अंदर में आप देख सकते हो चार हज़ार छः सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लिया है। बजाज फिनसर्व ने दिया है पाँच सौ तीन रुपये। तो आपने देखा तीस सेकंड में पाँच सौ तीस रुपये, सॉरी पाँच सौ तीन रुपये मैंने कमा लिए इसमें बजाज फिनसर्व में। जैसे ही सपोर्ट टूटा, अभी और भी नीचे के टारगेट है वहीं पे अभी थोड़ा रिट्रेस करेगा ये बजाज फिनसर्व। तो इस तरीके से जल्दी से काम करना पड़ता है, स्पीड चाहिए इसमें काम करना हो तो, और सपोर्ट रेजिस्टेंस समझना ज़रूरी है, और प्राइस एक्शन भी समझना इसमें ज़रूरी होता है। वापस से मैं इक्कीस हज़ार का कॉल लेने की मैं सोच रहा हूँ, चार सौ क्वान्टिटी देखना पड़ेगा एम आई एस में, थोड़ा वेट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे क्या होता है अभी।
प्राइस चल रही है फोर्टी फोर, इक्कीस हज़ार का कॉल bank nifty का इक्कीस में। बाई का बटन दबा दिया है, प्लेस। अच्छा रिजेक्ट हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पे, पता नहीं आउटसाइड अलाउड रेंज देखना पड़ेगा कौन सी ये रेंज की बात कर रहे हैं। शायद जो रेंज ना हो उसमें अगर बाइक सेल करने जाओगे तो रिजेक्ट हो जाएगा ऑर्डर। देख सकते हो दस बजकर फोर्टी वन मिनट को ऑर्डर है वो रिजेक्ट हो चुका है, चार सौ क्वान्टिटी। तो मैं वो दूसरा अभी मैं सोच रहा हूँ। अच्छा पहले देखना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम है। अच्छा तो इसमें लिखा है कि bank Nifty contract allowed trading for सोलह हज़ार छः सौ से इक्कीस हज़ार सौ का call put ही आप काम कर सकते हो करंट वीक में। अच्छा वो पहले देख लेना चाहिए, फिर भी ये रेंज में ही था, पता नहीं क्यों रिजेक्ट हो गया। उस इक्कीस हज़ार यहाँ पे लिखा इक्कीस हज़ार सौ का कॉल और ये रिजेक्ट हो चुका है इक्कीस हज़ार का कॉल, यानी ये रेंज में ही था लेकिन फिर भी रिजेक्ट कर दिया zerodha ने। जब काम हो तभी ये लोग ये लोग ऐसे करते, पता नहीं चलता। 320 क्वांटिटी ले रहा हूँ, बीस हज़ार नौ सौ का कॉल पचास रुपये के आसपास चल रहा है। अच्छा फिफ्टी रुपीज़ एटी टू पैसे में बाय हो चुका है दस बजकर फोर्टी फाइव मिनट को। मार्केट बहुत ही स्लो है यहाँ पे, इस मार्केट में पैसे निकालना बहुत ही आसान नहीं है, अदरवाइज़ अच्छा खासा मुनाफा यहाँ पे मिला होता। देख सकते हो वापस से 320 का जो मैंने लिया है, 320 क्वांटिटी, बीस हज़ार नौ सौ का कॉल, यहाँ पे सेल का ऑर्डर लगा रहा हूँ 51 यहाँ पे चल रहा है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिए और इस वीकेंड पे दूसरी भी मेरी जो वीडियो है वो देखा कीजिए। 53.20 मैंने लगाया हुआ है यहाँ पे। अच्छा देखेंगे स्लो मार्केट में कैसे, वरना ये call put इतने वॉलेटाइल होते हैं, ये bank nifty के इतने पागलों के जैसे ट्रेड करते हैं। आज बहुत ही स्लो है मार्केट, स्लो है इसीलिए, वरना उतने जल्दी काम करते कि मज़ा आ जाता है काम करने में। रिस्क भी उतना ही है, अगर नॉलेज ना हो, समझ में ना रहा हो तो call put आप अवॉइड कर सकते हो। 53.20 यहाँ पे लगाए हुए है सेल का ऑर्डर 1046, 320 क्वांटिटी थोड़ी देर में। अच्छा बाकी अभी मॉडिफाई का ऑर्डर लगा के रखा है क्योंकि मैं जल्दी से एग्जिट कर सकूँ। फिफ्टी फिफ्टी टू सिक्स जीरो चल रहा है। अच्छा 53 आ चुका है थोड़ी देर में, nine zero ninety five okay sell हो चुका है, देख सकते हो टेन बजकर फिफ्टी वन मिनट को। तो सारे दोस्तों ट्रेड कंप्लीट हो चुके हैं, अभी कोई ट्रेड करने का यहाँ पे मज़ा नहीं है ऐसे स्लो मार्केट में अभी तक 11 बजे से पहले। और पाँच हज़ार और चार सौ रुपये के करीब का प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लिया है मैंने। दो हज़ार रुपये मिले, देख सकते हो यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ बीस हज़ार नौ सौ के कॉल में। अच्छा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर से कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Okay, have a good day, thanks for watching.